अभी यहाँ पर सामने मेरे मंदिर है, लाइटिंग ऑन हो रखी है। हाँ जी यही है, यही है, बिल्कुल सही पहचाने हैं। 7 करोड़ जीत गए भाई। तरफ भी भाई पूरा बाढ़ का सा सीन लग रहा है मेरे को, ये देखो, वरना इतना पानी नहीं होता है यार कि जो खंबे हैं बिजली के वो भी ढक गए।
BMW है गाड़ी, देख ले।
बाइक के साथ लेनी है ना? अच्छा मैं भी, ये भाई फिल्मों में काम करते हैं। हाँ हाँ बॉलीवुड में है ये। भाई मजा आ गया इसे चलाने में, तो कंफर्टेबल तो है ही, ऊपर से हवा हवा कुछ नहीं लग रही भाई। 60 किलोमीटर रह गया, 60 किलोमीटर are left, इसीलिए हम यहाँ पर रुक गए थोड़ी देर, जिससे कि
तुम्हारे को रुकवा दिया हूँ यार, वहाँ आवाज नहीं थी जब तक पीछे पीछे आ रहा हूँ।
यार आवाज़ का पता ही नहीं चला भाई। कहाँ से हो, यहीं से हो आप? तो भाई क्या हाल है सबके, उम्मीद करते हैं सारे बढ़िया हो गया और बढ़िया ही रहना। सो भाई टुडे is 26 of August 2024 और अभी हम हैं ओमकारेश्वर टेम्पल जो है उससे लगभग 250 किलोमीटर पहले। तो हमने कल जो है काफ़ी बाइक चला ली थी, उसके बाद जो थक के सोए हैं भाई, मज़ा आ गया कसम से, क्या नींद आई है। और सुबह सीधे 9:30 बजे आँख खुली है। मैं आपको दिखाता हूँ बाहर का मौसम जो कि इतना ज़बरदस्त हो रहा है ना मध्य प्रदेश का कि देख के मज़ा आ जाएगा। आपका रूम खाली हो चुका है, सब अपना सामान ले जा चुके हैं, बस मेरा ये रह गया है, मैं ले जा रहा हूँ क्योंकि मेरे को अभी जो है ना दिखाना था आपको कि बाहर इतना अच्छा मौसम हो रहा है ना, मतलब सही रहा कि मानसून राइड जो हमने ये प्लान करी मध्य प्रदेश की करी, क्योंकि यहाँ का मौसम ये देखो अब, ये बालकनी है हमारी और बालकनी से यहाँ से व्यू देखो, क्या ही ज़बरदस्त व्यू हो रहा है। हल्की हल्की बारिश हो रही है, बाइकें हमारी यहाँ लगी हुई हैं, अभी बाइकों पे सामान वगैरह लगाना है, लेकिन वही है कि मुझे लग रहा है आज रेन लाइनर पहन के ही चलानी पड़ेगी।
In trances, going all to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing.
अभी हमने सामान ला करके यहाँ रख दिया है, इन्हें बाइक पे लगाएंगे, लेकिन उससे पहले हमारा जो है नाश्ता रेडी हो गया है, तो इनका रेस्टोरेंट में दिखाता हूँ। ये देखो भाई, ये अपना नाश्ता लग चुका है। अभी हमने मंगाए थे 2 पनीर के पराठे और एक गोभी का पराठा। भैया कह रहे हैं भाई ओमकारेश्वर का रास्ता बहुत खराब है, ट्रैफिक बहुत, रास्ते में जो गड्ढे वगैरह आते हैं वो ऐसे रहेंगे अभी
अब तो बहुत अच्छा रोड है।
अब नहीं मिलेंगे गड्ढे वड्ढे वगैरह।
गाय तो मिलेगी।
गाय is an integral part of Madhya Pradesh. तो भाई क्या हो गया, चुपकी तो हुई है? सही से जो ना आड़ी तिरछी हो रही है। नहीं नहीं सही हो रही है बिल्कुल। तो भाई बाइक पे सारा सामान अच्छे से आ गया है, पीछे हमने टेल बैग भी लगा दिया है और लाइनर अभी हम पहनने की सोच रहे थे, लेकिन मौसम जो है फिर से धूप वाला हो गया है। अभी बारिश आ रही है थोड़ी देर पहले, पर एकदम बदल गया है और अब पसीने भी आने लग गए हैं, हल्का हल्का ह्यूमिड हो गया। और अभी हमारे प्लान में थोड़ा सा चेंज है, हम सोच तो रहे थे ओमकालेश्वर जाने की, लेकिन ओमकालेश्वर यहाँ से 272 किलोमीटर है और फिर अंधेरे में राइड करनी पड़ेगी। और हमने कुछ लोगों से पूछा तो रास्ता इतना अच्छा नहीं है, तो इस वजह से हमने सोचा कि पहले उज्जैन चलते हैं, उज्जैन में महाकालेश्वर के दर्शन करेंगे। अभी यही रखेंगे, यहाँ से लगभग जो है 170 किलोमीटर के आसपास है कुछ उज्जैन। कितने है ना भाई? 170, 170 है भाई। चलो भाई निकलते हैं यहाँ से, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है। तैयार होने के बाद रुका ही नहीं जा रहा भाई, धूप धूप हो गई है काफ़ी ज़्यादा। 1:42, 1:45 बज रहे हैं। ये देखो भाई, ये अपना होटल जो मतलब ये था, अब तो ये था हो गया। और ये ब्यावरा करके एक जगह है आगे, उससे 3 किलोमीटर पहले है। सामने बोर्ड लगा हुआ है ब्यावरा 3 किलोमीटर, और वहीं पर ही पेट्रोल पंप है, तो अपन पेट्रोल भी डलवा लेंगे। पेट्रोल पंप आ गया HP का, let's go. और अपनी टैंक करवा लेते हैं फुल। पेट्रोल का प्राइस MP में 107। लो जी फुल कर दो, निकाल लो भैया, कैसे करके मानोगे? बोलते नहीं हो क्या आप? हैं, बोलते नहीं हो? अच्छा गुटखा चबा रखा है, हैं? हूँ हाँ मैं जवाब दोगे आप सारे, जब तक थूक नहीं देते, है ना? अच्छा बोल लेते हो, इसमें भी गले में नहीं चला जाता फिर? अच्छा कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा यहाँ पे 107 रुपये लीटर है। <laughs>
आगे तक इतना ही चलेगा 107 रुपये लीटर।
मैं खुद हैरान हो गया था देख के।
BMW है गाड़ी देख ले।
बाइक के साथ लेनी है ना? अच्छा मैं भी आ जाऊँ? लो लो खींचो।
वीडियो देखते रहते हैं ऐसे ब्लॉगर वीडियो बनाओ भैया। ठहर जाइए राजा, एक एक फोटो और अच्छी बढ़िया।
हम तो भैया वो हो गए celebrity. <laughs> Nice to meet you भाई। चलो ओके भाई, tank full, now let's set go. क्या हो गया एंकर, आ जाओ यार। 180 किलोमीटर है, पता भी नहीं लगेगा भाई, पता भी नहीं लगेगा। लेकिन अब जो भी है भाई, रोड बहुत बढ़िया है ये। इस रोड पर राइड करने का मज़ा अलग ही आ रहा है। और अभी तक गड्ढे वड्ढे तो नहीं आ रहे हैं। पीछे बंदों ने कहा था देखो गाय आ सकती है, लेकिन रोड आपको बहुत बढ़िया मिलेगा। उज्जैन 146 किलोमीटर भाई, बोर्ड लगा हुआ आ गया फाइनली उज्जैन का भाई। क्या बात है, क्या मौसम हो रहा है यार। ओ भाई ये ट्रक वाला कहाँ से निकाल रहा है? <laughs> ये ट्रक वाला निकाल नहीं रहा, ये ट्रक भिड़ गया अंदर। ओ भाई किसी ने दे के मारी रात को। ओ भाई ट्रकों के हाथ से तो बड़े खतरनाक है भाई। ओ I think बारिश होगी, I think बारिश होगी। बूंदें पड़नी शुरू हो गई भाई उज्जैन का बोर्ड आते ही।
अति सुंदर मध्य प्रदेश भाई, अति सुंदर। तो भाई अभी हम इतने बढ़िया रास्तों पे चल रहे थे, मेरे से रुका नहीं गया। मैं कहा यार जाने मन को यहाँ खड़ी करके कुछ फोटोएं तो लेनी ज़रूरी है भाई, मेमोरी तो बनाते हुए जाना है ना भाई, जब इतनी बढ़िया राइड मार रहे थे। ये देखो भाई क्या गजब लग रहा है भाई फ्रेम। हाँ ये चिन टपाक टमडम, देख रहे हो मौसम भयंकर, क्या काले बादल हो रहे हैं। ये देखो भाई, तो अभी हम रुके थे यहाँ पर फोटो लेने के लिए इतने बढ़िया नज़ारों में, और हमसे पहले यहाँ भाई लोग आ गए। आप लोग यहीं से हो लोकल? अच्छा, तो यहाँ क्या टिकटॉक बनाना, रील वील बनाने रुके थे?
ब्यावरा जा रहा है, हमको देख के रुके।
अच्छा, ब्यौरा जा रहे हैं। ये भाई फिल्मों में काम करते हैं। हाँ हाँ, बॉलीवुड में है ये, तभी तो बीच में आके खड़े हो गए। <laughs> खिंचवा लो भाई, खिंचवा लो, फोटो खिंचवा लो। अपने जाने मन के पैसे वसूल हो रहे हैं भाई, देख लो। लो भाई खींचो, हो गई। तुम्हारे यहाँ का मौसम बहुत अच्छा है यार, हैं?
अरे बारिश हो रही थी कल, आज ही थोड़ा हुआ साफ।
अच्छा हाँ जी, यही है, यही है, बिल्कुल सही पहचाने हैं। 7 करोड़ जीत गए भाई। <laughs> चलो भाई आ जाओ भाई। ओ भाई साहब, थोड़ी देर क्या रुक गए, हल्की हल्की गर्मी लगने लगी यार इतने अच्छे मौसम में भी। हाँ, तो ऐसे लोग रास्ते में मिलते रहते हैं ना यार, बढ़िया लगता है कसम से। हम निकलते हैं आगे, फोटो वीडियो ज़रूरी है भाई, इंस्टा पे फॉलो कर लेना, आईडी आ रही होगी नीचे। बढ़िया बढ़िया स्टोरियाँ, बढ़िया बढ़िया रीलें और बढ़िया बढ़िया पोस्ट सब देखने को मिलेगा आपको। और व्लॉग से पहले मिल जाएगा, व्लॉग तो लेट आता है अपना, लेकिन जो अपडेट्स होती है ना वो सारे इंस्टा पे अपन अपलोड करते रहते हैं। तो ये कहानी बस बदले जमाना, आहूँ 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 आहूँ। भाई साहब ये देखो, ये तो ऐसा लग रहा है कि पानी ओवरफ्लो हो गया कुछ ज़्यादा ही। मतलब ये लेक अगर होगी तो छोटी सी होगी, लेकिन भाई यहाँ पर पेड़ वगैरह भी ढक गए, इतनी बारिश हो गई। इस तरफ भी भाई पूरा बाढ़ का सा सीन लग रहा है मेरे को, ये देखो, वरना इतना पानी नहीं होता यार कि जो खंबे हैं बिजली के वो भी ढक गए। अभी हमने एक ब्रेक लिया था छोटा सा, क्योंकि सुबह से जब से निकले हैं ना भाई तब से पानी नहीं पिया, भयंकर रूम में भी नहीं रहा और बोतल भी वहीं पर रह गई, ध्यान नहीं रहा। तो अभी यहाँ पर भाई से जो है पानी की बोतल ले लिया ये रही। अब पानी थोड़ा सा पी लेते हैं, कम से कम ये है कि डिहाइड्रेशन नहीं होना चाहिए। देखो मौसम ऐसा है कि इसमें कोई पानी की दिक्कत नहीं है, लेकिन अंदर भी तो जाना चाहिए ना, है ना भाई। ये देखो भाई, भाई ने FZX को बना रखा है जो शार्क टैंक में आए थे। अरे ये साइड हीरो पहले हटो यहाँ से, मेन हीरो अभी FZX है। सेपल जो है ना ये शार्क टैंक में आए थे, इन्होंने जो है लेकर के ये पूरा बनाया जिससे कि बारिश वारिश ना लगे। FZX है ये, ऊपर से इसमें लगा हुआ है सेपल का, इन्होंने पूरा कवर किया हुआ है, जो कि विंड और रेन प्रोटेक्शन दोनों है। ये बढ़िया एकदम। अभी इसको चला के एक बार ट्राई करते हैं, कुछ अलग सी चीज़ दिखी है रास्ते में तो ट्राई जरूर करेंगे। ये भैया जिनकी है ये भैया यहीं भोपाल से ही है, तो अभी इसको चला के देखते हैं।
और भैया घर का छज्जा ला के कैसा लग रही है?
भाई बड़ी खतरनाक सी लग रही है यार ये तो। चला लेंगे ना ये स्प्लेंडर हटाना
भाई कह रही है टोरा पूरा आ रहा था, फूक देंगे।
भाई, मजा आ गया इसे चलाने में तो। कंफर्टेबल तो है ही, ऊपर से हवा हवा कुछ नहीं लग रही भाई। हाँ 3 बज रहे हैं, पर कोई टेंशन वाली बात नहीं है क्योंकि यहाँ से सिर्फ और सिर्फ 110 किलोमीटर रह गया है उज्जैन। आज अपना आराम आराम से चलेंगे मज़े लेते हुए, क्योंकि मौसम एकदम बढ़िया हो रखा है भाई। फिर से देखो छाया आ गई, कहीं धूप कहीं छाया, यही है ऊपर वाले तेरी माया। भाई साहब सामने का मौसम देख रहे हो कैसा हो रखा है भाई। आगे मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि बहुत तेज़ बारिश हमको मिलने वाली है, क्योंकि घटा हो रखी है इस टाइम काफ़ी ज़्यादा सामने। भयंकर एकदम से ना अंधेरा सा हो गया हल्का हल्का, इतना सुहाना मौसम हो गया, इतना ज़बरदस्त मौसम हो गया ना, क्या ही कहने, मज़ा आ रहा है भाई कसम से। ओ भाई बहुत तेज़ बारिश होने लग गई। रुको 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 रुको, फटाफट से रेन लाइनर निकालो भाई। इसीलिए मैंने ना जो है ना ऊपर ही रख रखे थे ये। किसी खूबसूरत सी होगी भाई। गोप्रो मैंने ऑन तो कर रखा है, लेकिन सामने पता नहीं पानी ना आ रहा हो बार बार, कुछ दिख नहीं रहा होगा, और दिख रहा होगा तो अच्छी बात है। भाई साहब अब जाके कितना गजब का रास्ता है, और सामने विंड मिल्स भी आ गई हैं भाई। मध्य प्रदेश में भी विंड मिल्स है यार, क्या बात है भाई। राजस्थान में देखी थी हमने, उसके बाद हम सीधे यहाँ पर देख रहे हैं।
सामने बहुत सारे विंडमिल्स, और ये विंडमिल देखो कितनी ज़्यादा पास है और कितनी बढ़िया लग रही है भाई। <laughs> क्या ही ज़बरदस्त नज़ारे आ गए यार। तो भाई अभी यहाँ से उज्जैन जो है सिर्फ और सिर्फ 60 किलोमीटर रह गया, 60 किलोमीटर are left. इसीलिए हम यहाँ पर रुक गए थोड़ी देर, जिससे कि जो ये विंडमिल है ना चारों तरफ और इतना बढ़िया जो मौसम है ये मध्य प्रदेश का, यहाँ रुक करके बढ़िया फोटो है, बढ़िया वीडियो बना सकें और मेरे अपने मन को तसल्ली दे सकें कि हाँ भाई मानसून राइड में आए हैं तो करके जाएंगे कुछ ऐसी चीज़ें जो ज़िंदगी भर हमें आगे याद रहे। कसम से क्या रास्ते हैं यार, ये नज़ारे
वेदर, रास्ते इनक्रेडिबल।
इनक्रेडिबल है भाई सच में। हम निकलते हैं, बढ़िया यहाँ फ़ोटो ले ली, शॉर्ट्स ले लिया, बढ़िया बढ़िया, इतनी अच्छी लग रही थी ना यार विंडमिल, मज़ा आ गया देख करके। अब यहाँ से निकलते हैं, 60 किलोमीटर रह गया उज्जैन, कवर करते हैं चलो। तो ये भी सामने बोर्ड लगा हुआ है, इंदौर जाएगा सीधे और मक्सी और उज्जैन के लिए हमको राइट लेना है। तो अभी आगे ही राइट आ चुका है, यहाँ से हम ले लेंगे उज्जैन के लिए भाई। क्या बात है, अभी शाम के बज रहे हैं 5 और क्या गजब का मौसम हो रखा है यार, एक नंबर। चलो भाई, now we are going to enter Ujjain in few minutes. कितना है? 42 किलोमीटर्स। और ये अब सिंगल लेन आ चुका है भाई, आगे से घूम के निकल जाएगी। अच्छा ठीक है, जगदम ग्रुप मक्सी। अच्छा जी, खतरनाक सीन हो रखा है भाई, रास्ता डाइवर्ट कर दिया गया है गांव के बीच में से। 10 किलोमीटर, अच्छा चलो। तो वही इधर तो रस्तों का बड़ा झोल झाल हो गया।
वो भाई कह रहे हैं पीछे कनाचा नाका जाओ यहाँ से।
हाँ, कनासा नाका से सीधा तराना।
तो भाई यहाँ से तो बड़ा मुश्किल है, निकलने नहीं देंगे, आगे भी जाम ही मिलेगा। तो भाई ने अभी रास्ता बताया कि आप वापस थोड़ा सा जाओ, कनाचा नाका पता नहीं क्या है, वहाँ से अपने को लेफ़्ट लेना है उज्जैन के लिए। यहाँ तो आगे बहुत बुरा हाल है भाई, पूरी झांकियाँ ही झांकियाँ जा रही हैं और अभी हल्की हल्की ड्रिजलिंग भी होने लगी। तो भाई ये देखो बोर्ड लगा हुआ तराना उज्जैन रूपा खेड़ी। तो ये वाला रास्ता जो है घूम करके उज्जैन की तरफ जाएगा। क्या हो गया? अच्छा साइड में ले लें। ओहो ओके
जब से तुम्हारे को रुकवा रहा हूँ यार, वहाँ आवाज़ दी थी जब से पीछे पीछे आ रहा हूँ।
यार, आवाज़ का पता ही नहीं चला भाई, कहाँ से हो? यहीं से हो आप?
हाँ तुम यहीं से लोकल।
अच्छा पता ही नहीं चला, हम लोग क्योंकि अपनी धुन में चल रहे थे ना।
हाँ इसीलिए तो मैंने एक फ़ोटो खिंचवा लेने दो, मेरा फोटो खींचे सामने।
फोटो खींच लो भाई,
जब से मैं सुपर भगा के लाता हूँ वो भगती थोड़ी ना इतनी यार, आपकी 400-500 सीसी
खींचो भाई, आप इस तरफ आ जाओ ना। हाँ अब वहाँ से खिंचवाओ अच्छे से।
आगे निकल गए। राइडिंग का शौक है यार भाई मुझे भी।
अच्छा अच्छा चलो भाई, उज्जैन के लिए किस तरह जाना है? ये वाला। तो ये सामने बोर्ड लगा हुआ है देवस के लिए लेफ्ट 36 किलोमीटर्स। पर क्यों बता रहा हूँ मैं, क्योंकि लेफ्ट तो लेना ही नहीं हमें, हमें तो जाना है सीधे उज्जैन, जो अभी भी यहाँ से 18 किलोमीटर्स, और महाकालेश्वर जो टेम्पल है वो भी इतना ही है। तो वही अभी रास्ते में रुक करके मैंने रेन लाइनर पहन लिया क्योंकि बारिश फिर से होने लगी है, तो इसीलिए मैं कहा रुक जाओ 2 मिनट पहन के फिर चलते हैं। और यहाँ से कुछ मुश्किल से 10 एक किलोमीटर के आसपास रह गया, अब ज़्यादा दूर है नहीं। लो भाई, तो फाइनली हम एंटर हो चुके हैं उज्जैन में, और कितना ही बढ़िया लग रहा है यार उज्जैन सच में। बारिश के मौसम में एंटर हुए हैं, चारों तरफ झंडे ही झंडे लगे हुए हैं भाई, क्या बात है। आज बसंत पंचमी भी है। ओ भाई ये एकदम से ट्रैफिक मिल गया, अभी तक पूरे रास्ते पे कहीं खास ट्रैफिक मिला नहीं था। सिटी में एंटर होएंगे तो मिलना ही है। और ये है अभी हम मीरा रोड I think. ओए होए, हमारा welcome करने के लिए क्या प्रवेश द्वार बनाया है उज्जैन ने। <laughs> क्या बढ़िया लग रहा है। अब यहाँ से महाकालेश्वर हमको देखना है किस तरफ है, उसके आसपास ही हमको होटल लेकर रहना पड़ेगा। भाई साहब ये जो हमारे जीपीएस चल रहे हैं ना आगे, ये हमको गलियों गलियों में से लेके जाएंगे। शॉर्टेस्ट रूट टू महाकालेश्वर मंदिर, ये भी ठीक है भाई, हमने इन पे भरोसा किया है, ये कह रहा है वहीं ले जाएंगे। भयंकर पूरी गलियां छनवा दी आज तो। तो अभी हम उज्जैन में आ चुके हैं एकदम महाकालेश्वर मंदिर के पास, वो सामने महाकालेश्वर मंदिर है। और अभी यहाँ हमने अपनी बाइकें लगाई हुई हैं क्योंकि अभी हम देख रहे हैं होटल, जैसे एक ये होटल जलसा है जिसमें रूम अवेलेबल नहीं है, और अभी सामने है ये एप्पल पैलेस, तो इसमें रूम देख रहे हैं, एक बार चेकआउट कर लेते हैं।
बिल्कुल सामने टेम्पल है। ये भाई बहुत बढ़िया थे यार, इन्होंने जीपीएस बन के हमारी इतनी अच्छी हेल्प करी। और वहाँ देखो सामने, ओ भाई मस्जिद भी है, क्या बात है यार, बढ़िया। तो अभी भाई फाइनली रूम में आ गए हैं। ये हमारा होटल था न्यू एप्पल का। और अभी एक बार मैं आपको रूम दिखाता हूँ। मतलब हमने नीचे फोटो में देखा था और थके हुए थे तो हमने कहा चलो इसी को कर देते हैं, लेकिन रूम जब देखने आए यहाँ सामान रखा, ये तो शुरू होते ही ख़त्म हो गया। <laughs> अभी दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखो भाई सेकंड फ्लोर पे अपना रूम है, एक रूम इस साइड है 202, ये 201 हमारा है। लग रहा है भाई ने जो है ना इसीलिए लैपटॉप पे दिखा दी फोटो वगैरह सब कि भाई अब तुम ऊपर आके देखोगे तो मना कर दोगे। तो ये भाई रूम है। <laughs> ये देखो भाई, ये डबल बेड इधर है, एक मैट्रेस यहाँ लगेगा, उसके बाद जगह ख़त्म हो जाएगी। बस यही है इसमें। अच्छा है कि मिरर दे रखा है, चलो ये सही है। और टीवी भी दे रखा है, एसी भी है, चीज़ें सारी हैं, लेकिन बस रूम का स्पेस थोड़ा सा कम है। या तो हो सकता है कि हम कल जो रुके थे उसकी वजह से हमको ये ज़्यादा छोटा लग रहा हो, लेकिन देखा जाए तो वाकई में छोटा तो ये है ही। तो अभी सामान वगैरह सारा यहाँ आ गया है, जगह बिल्कुल ख़त्म होने वाली है थोड़ी देर में। और बाकी तो अभी ऐसे थोड़ी देर रेस्ट करेंगे यहाँ पर, then उसके बाद देखते हैं नीचे शाम को थोड़ा सा घूमने के लिए निकलेंगे। अभी थोड़ा अंधेरा वगैरह हो जाए, कपड़े चेंज करने, सुखाने उखाने डालते हैं जो जो गीले हुए थे, then उसके बाद नीचे चलेंगे। रबड़ी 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 वो है। भाई अभी हम जो है यहाँ पर मार्केट घूमने आए थे थोड़ी सी रूम से निकल करके। और भाई अभी यहाँ पर सामने मेरे मंदिर है, लाइटिंग ऑन हो रखी है इसकी, आपको मैं दिखाता हूँ एक बारी। ये देख, तो अभी इसकी एंट्री तो बंद करी हुई है, 9 बजे शायद से बंद हो जाता है ये। अब सुबह ही खुलेगा सीधा 4 बजे जब आरती का टाइम आएगा। तो मार्केट में भीड़ तो अच्छी खासी है, अभी यहीं घूम रहे हैं हम। ये देखो भाई अच्छी खासी भीड़ हो रखी है। ये पूरी मार्केट है मंदिर के सामने। कर दो डांस, कर दो थोड़ा सा, कर दो, कर दो एंकर, अरे कर दो यार, ढंग से ढंग से।
Down I'ma ride with the gang. My whole life I've been doing my thing. Get that money, ain't no thing. Everything I do for the gang. 10 toes down, I'ma ride with the gang.